Hello class, my name is Ankit Kumar. I welcome you all in our YouTube platform channel. जैसा कि आप देख सकते हो आज का हेडलाइन जो है कि आज हम andaman और nicobar island के बारे में डिस्कस करेंगे, उसके स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस के बारे में आज हम in depth डिस्कस करेंगे। जैसा कि हमने रिसेंटली देखा था कि पूरी की पूरी एक कमेटी बिठाई गई है जो ये देखेगी, डिसाइड करेगी कि कैसे स्ट्रेटेजिकली हम andaman और nicobar island को वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलपमेंट करें, वहाँ के सिविलियंस के बारे में सोचे, वहाँ पे जो मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको हम डेवलप करें। तो ये सब जो है इन फ्यूचर में हमें जल्दी ही करना है। और ये रिसेंटली ये कल का टॉपिक है, देखो कल ये चीज़ न्यूज में आई थी कि ये हमारे लिए क्यों स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है। अब इस मैप के थ्रू आप थोड़ा सा समझो। देखो ये वाला जो पोर्शन है जो राउंड में दिख रहा है ये पूरा का पूरा यहाँ से यहाँ तक andaman nicobar दिखता है आपको। यहाँ पे देखो आपको म्यांमार, थाईलैंड, ये वे ऑफ बंगाल वाला रीजन है। इधर देखोगे तो गल्फ ऑफ थाईलैंड है, इधर साउथ चाइना सी आ जाता है। तो चाइना कहीं ना कहीं जो है इस रीजन में अपनी मोनोपोली दिखाता है और चाइना ये चाहता है कि नीचे अगर ये आएगा तो ये फिर indian ocean में भी अपनी मोनोपोली दिखाना चाहेगा। और यहाँ पे हमें पता है कि indian ocean में हमारी इंडियन गवर्नमेंट की अच्छी खासी पकड़ है। तो अगर हम स्ट्रेटेजिकली अगर andaman nicobar को यहाँ पे डेवलप करें, इसको मल्टी डायमेंशनल डेवलपमेंट अगर हम यहाँ पे करें तो आप देखो कि ये चीज़ क्या हो जाएगी कि यहाँ पे चाहे वो मलेशिया हो, कंबोडिया, थाईलैंड, जितने भी यहाँ पे ईस्टर्न जो आपके ईस्ट साइड ईस्ट साइड में जितने भी कंट्री दिख रहे हैं, इन सबसे हम एक ट्रेड अच्छे से कर सकते हैं। सेकेंड क्या है कि ये बिल्कुल मिलिट्री के लिए परफेक्ट जगह है। यहाँ पे देखो साउथ चाइना सी है, यहीं से तो चाइनीज इनकर्शन हो सकता है, अगर कहीं फ्यूचर में हुआ तो ये थ्रू स्टेट ऑफ मलाका यहाँ से होगा। तो अगर यहाँ पे हमारी स्ट्रेटेजिकली यहाँ पे हमारे बेड़े रहेंगे, यहाँ पे हमारी फौज रहेंगी, तो कहीं ना कहीं हमारा जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगा andaman nicobar सी में, साथ साथ नीचे के indian ocean रीजन में। तो क्यों था न्यूज में, तो इसको एक बार देख लेते हैं। The recent thrust on development of strategic infrastructure, both civilian and military, on the Andaman and Nicobar Island is welcomed and decade overdue. The way this important group of island has been neglected during the decade following independence indicate a lack of a strategic maritime vision. देखो ये बात तो सही है कि andaman और nicobar को हमेशा से इग्नोर किया गया। अगर यहाँ पे ढंग से एक स्ट्रेटजी बनाई जाती तो बहुत अच्छा मैरीटाइम सिक्योरिटी को लेके यहाँ से ट्रेड हम प्रमोट कर सकते थे, अपनी मिलिट्री को यहाँ पे हम स्ट्रेंथ कर सकते थे। तो हमारे जो prime minister narendra modi ji, इन्होंने नया विजन दिया है कि जो मिलिट्री स्ट्रेंथ है और जो मैरीटाइम सिक्योरिटी की बात हम करते हैं तो ये हम बे ऑफ बंगाल वाले रीजन में जहाँ andaman nicobar दिखता है तो वहाँ पे हम इसको देखेंगे।
अब एक बार हम स्ट्रेटेजिक लोकेशन देख लेते हैं andaman nicobar का। तो अगर आप देखो तो andaman nicobar जो है ये 700 नॉटिकल माइल्स दूर है हमारे इंडिया के मेन लैंड से। और अगर देखा जाए तो कुछ वाटर बॉडी यहाँ पे आपको दिखेंगे, जैसे स्ट्रेट ऑफ मलाका। अगर स्ट्रेट ऑफ मलाका की बात करें तो indian ocean को पैसिफिक ओशियन में मिलाने का काम करता है, डायरेक्टली नहीं मिलाता, लेकिन अगर इनडायरेक्टली देखो कि अगर आपको पैसिफिक ओशियन में जाना है तो आप indian ocean के बाद बाय स्ट्रेट ऑफ मलाका ही तो आप ईस्ट साइड जा पाओगे, ठीक है। और अगर कुछ चीज़ें हम देखें तो रिसेंटली हमने देखा था कि करा कनाल जो है ये थाईलैंड के द्वारा बिल्ड किया गया था इस, इस रीजन में। साथ साथ जो है इंडिया के जो बॉर्डरिंग स्टेट हैं, खास करके म्यांमार, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे भी इंटरनेशनल ट्रेड हम फ्लरिश कर सकते हैं अगर हम यहाँ पे एक स्ट्रेटेजिकली पोर्ट बनाते हैं तो। अब मैं आपको एक यहाँ पे एक मैप के थ्रू समझाऊंगा आगे कि ऐसे कैसे ये संभव होने वाला है। रिसेंटली देखो एसी चटर्जी जो हैं, जो फाइनेंस इंचार्ज हैं, इन्होंने ये चीज़ बोला है कि यहाँ पे जो है हम चाहें तो बहुत अच्छे से ये चीज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब एक बार देख लेते हैं स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस में। देखो यही चीज़ आपको समझाने की बात कर रहा था कि देखो andaman nicobar की ये वाला जो रीजन है ये पूरा का पूरा andaman nicobar का ये रीजन आपको देखने को मिलता है। अब देखो ये हमारा इंडिया, इस साइड ये हम इंडिया है हमारा, यहाँ पे ये देखो यहाँ पे श्रीलंका आपको दिख रहा है, इधर देखो मलेशिया है, ऊपर थाईलैंड, म्यांमार, तो कहीं ना कहीं ये ऊपर आपको बांग्लादेश दिख रहा है। तो अगर हम यहाँ पे इस रीजन में एक हम स्ट्रेटेजिकली एक अच्छा सा इंफ्रास्ट्रक्चर अगर हम क्रिएट करते हैं तो कहीं ना कहीं हम बहुत सारे जो हमारे नेबर कंट्रीज हैं इनके साथ हम यहाँ पे जुड़ सकते हैं, बहुत आसानी से ट्रेड कर सकते हैं, इनके साथ डिफेंस एक्सरसाइजेज वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। और अगर हमने यहाँ पे कोई ऐसी स्ट्रेटेजिकली पोर्ट बना दी, डेवलपमेंट कर दिया, तो सबसे अच्छी चीज़ क्या होगी कि हम चाइनीज मिलिट्री को बहुत आसानी से काउंटर कर सकते हैं। जो इंडो पैसिफिक वाला रीजन है, खास करके जो मलय पेनिनसुला और उसके आसपास का रीजन है, इसमें काउंटर करना हमारे लिए बिल्कुल आसान हो जाएगा, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं why has the pace of development strategic infrastructure in Andaman Nicobar has been slow. अब आपसे ये जानना चाहिए आपको कि रीजन ऐसा कौन-कौन सी वजह है जिसकी वजह से वहाँ पे जो इतना इंपॉर्टेंट लोकेशन होने के बाद भी इंफ्रास्ट्रक्चर का जो पेस है वो बिल्कुल स्लो है। उसके स्लो होने के रीजन है देखो कि वहाँ पे जो बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है। जब हम इंटरनेशनल वाटर के थ्रू जाते हैं वहाँ पे तो आप ये देखो कि क्या होता है कि बहुत सारे जो नेवी को भी बहुत चीज़ें वहाँ पे सफ़र करनी पड़ती है। दूसरा क्या है कि मेन लैंड से आपने देखा कि करीब करीब 700 नॉटिकल का माइल वो डिस्टेंस है, तो कहीं ना कहीं ये डिस्टेंस थोड़ा हमारे लिए ज़्यादा हो जाता है, इसलिए प्रॉब्लम है। थर्ड क्या है कि इन्वायरमेंट के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो बहुत ही फ्रेजाइल जोन है, और साथ साथ जो वहाँ के नेटिव ट्राइब्स हैं उनसे हम क्या कर रहे, सही से कनेक्ट नहीं कर पा रहे, तो वहाँ पे लैंड एक्विजिशन करना भी एक बड़ा इशू बन गया है। तो यही कुछ वजह हैं जिसकी वजह से हम क्या हो रहा है कि हम वहाँ पे डेवलपमेंट के पेस को बढ़ा नहीं पा रहे हैं।
ठीक है, जो कोऑर्डिनेशनल चैलेंज है इसके अंदर आप देखो तो ये भी बिल्कुल सही है कि वहाँ को जो ट्राइब्स हैं उन ट्राइब्स के साथ हम ज़्यादा घुल मिल नहीं पाए हैं, नोमेडिक ट्राइब्स हैं, बिल्कुल ही वो कटे फटे हैं, मतलब उनको रियल जो हमारा अभी का डेवलपमेंट है ह्यूमैनिटी का उनसे उनको कोई लेना देना नहीं है, पीवीटीज के अंदर वो आते हैं, तो कहीं ना कहीं उनसे एक मेल मिलाप करना वहाँ पे थोड़ा सा हमारे लिए एक मैटर ऑफ कंसर्न हो जाता है। ठीक है, अब अब हमारा ये अगला पॉइंट क्या है, what should strategic infrastructure development in this island focused on. अब किस किस सेक्टर में हम यहाँ पे फोकस करते हैं, तो सबसे पहले तो हम मरीटाइम सिक्योरिटी के ऊपर फोकस करेंगे। अगर हम मरीटाइम सिक्योरिटी के ऊपर फोकस करेंगे तो हम कहीं ना कहीं यहाँ पे जो अनलॉफुल एक्टिविटी होती है या चाइना को मेन तो देखो कहीं भी हम इंडिया के पर्सपेक्टिव में देखें तो यहाँ पे हमें चाइना को ही बाइकआउट करना होता है, चाइना के ही उसके इन्फ्लुएंस को कम करना होगा। सेकेंड क्या है कि मेरीटाइम इकोनॉमी भी हमारा वहाँ से बोल्स्टर्ड होगा। जो हम ब्लू इकोनॉमी की बात करते हैं तो वहाँ पे अगर हम एक अपना बेस बनाते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे ब्लू इकोनॉमी को अच्छा खासा सपोर्ट मिलेगा। अब देखो इंडिया का जो प्रेजेंस है ना indian ocean में, ये बहुत इंपॉर्टेंट। और indian ocean की बात करें तो indian ocean में इंडिया का अच्छा खासा मतलब एक वेटेज रहा है। ये देखो ऑस्ट्रेलिया का यहाँ पे आपको श्रीलंका का सॉरी हम्बनटोटा पोर्ट दिख रहा है, जिसको चाइना ने स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स पॉलिसी के थ्रू हथिया लिया है 99 इयर्स के लीज पे। तो कहीं ना कहीं इंडिया के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है कि जो andaman nicobar वाला ग्रुप है इस रीजन में एक डेवलपमेंट का होना बहुत ज़रूरी है। अगर यहाँ पे डेवलपमेंट नहीं होगा तो कहीं ना कहीं चाइना जो होगा देखो वो इंडिया को यहाँ पे बीट करने में <clears throat> बीट करने की वो कोशिश करेगा। तो ये सारे कुछ रीजन्स है जिसके ऊपर हमें जो है फोकस करना पड़ेगा। अब आपसे अगर ये पूछा जाए कि किस तरह की वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रायोरिटी दी जाए, तो देखो सबसे पहले अगर आपको वहां पे सस्टेन करना है तो आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा कि मिलिट्री बेसिस बनाने होंगे, उसके अंदर आपको एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए भी सरफेस प्लेटफॉर्म बनाना पड़ेंगे, एयरक्राफ्ट के लिए भी सरफेस प्लेटफॉर्म बनाने पड़ेंगे। साथ साथ जो है आपको छोटे बड़े पोर्ट का डेवलपमेंट करना पड़ेगा। इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो आपको फ्यूल स्टेशंस वगैरह बनाने पड़ेंगे। तो देखो रिसेंटली हमने क्या देखा था, andaman nicobar के अंदर जो ये देखो निर्मला सीतारमन ने विजिट किया था, और ये विजिट करने का मेन रीजन यही था कि जो चाइनीज इन्फ्लुएंस हमें वहाँ पे देखने को मिल रहा है इसको कम करना है। अब ये देखो बहुत बड़ा इशू बन रहा है क्योंकि जब हम चाइनी चाइना की बात करते हैं ना तो इस रीजन में देखो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स पॉलिसी के through one road one belt one road initiative के थ्रू चाइना ने क्या किया है कि कहीं ना कहीं इंडिया को चारों तरफ से घेर लिया है। अगर देखोगे तो पूरा का पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक उसने घेर रखा है हमको। और यहाँ पे देखो अगर हम ग्वादर पोर्ट की बात करें तो इसके ऊपर भी जो चाइना ने भी फिलहाल हम चाइना की मोनोपोली यहाँ भी देखने लगे हैं, हम्बनटोटा के ऊपर भी हम देख रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हमें जो यहाँ पे अपनी पकड़ को मजबूत करना पड़ेगा andaman nicobar के ऊपर, हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट हमें वहाँ पे जल्दी से जल्दी करना पड़ेगा ताकि इन फ्यूचर हमें कोई प्रॉब्लम ना हो, ना ही चाइना से, ना ही हमें ट्रेड डेफिसिट को वहाँ पे देखना पड़े, ठीक है। तो आपको आई होप समझ आ गया होगा कि andaman और nicobar हमारे लिए क्यों इतना इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपके क्या विचार हैं andaman nicobar के बारे में, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताना नहीं भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।